भगवान श्री कृष्ण ने सृष्टि का आरंभ करने के पहले ही उसके बचाव के लिए और उसके विनाश के लिए दोनों रास्ते बता दिए। कैसे बच सकते हो ये रास्ता भी बता दिया, और कैसे विनष्ट हो सकते हो ये रास्ता भी बता दिया। अब जो विनष्ट होने का रास्ता है, अगर लोग उसी को पकड़ के चलने लगे तो कोई क्या करे। लोगों ने अपने मन से ये रास्ता पकड़ लिया है, अन्यथा भगवान ने सबसे पहले जब चार वेद बनाए, ब्रह्मा को उसको सिखाया, तो चार वेद के साथ उन्होंने ये चार उपवेद भी बना दिए थे, और उन्हीं उपवेदों में से एक उपवेद है आयुर्वेद। तो भगवान ने तो आयुर्वेद शुरू से बना दिया। आयु का वेद है, आयु कैसे सुरक्षित रहे, कैसे कोई न मरे, इसके बारे में वेद बना करके रच दिया। और केवल रचा नहीं, सबसे पहले ब्रह्मा को पढ़ा दिया, और फिर पंचमम वेद भास्कराय ददौ विभु, आरोग्य के देवता भगवान सूर्य बनाए गए तो उन्हीं को दे दिया कि ये लो आयुर्वेद। और भगवान भास्कर ने क्या किया, उन्होंने इसका प्रचार शुरू किया। सबसे पहले अपने सोलह प्रमुख शिष्य बनाए और उन शिष्यों को आयुर्वेद पढ़ाया ताकि उसका प्रचार हो सके। धन्वंतरी, दिवोदास, काशीराज, दो अश्विनी कुमार, नकुल, सहदेव, यमराज, च्यवन, जनक, बुध, जाबाल, जाजली, पैल, करथ और अगस्त्य, ये सोलह भास्कर के शिष्य हैं जो वेद वेदांग के वेत्ता हैं और रोग की शांति के जानकार हैं। कैसे किस रोग को शांत कर दिया जाए उसके जानकार हैं। इन लोगों ने भी ऐसे नहीं कि पढ़ लिया और छूट दिया, इन्होंने भी अपनी अपनी संहिता बनाई। धन्वंतरी ने चिकित्सा तत्व विज्ञान नाम की संहिता बनाई, दिवोदास ने चिकित्सा दर्शन बनाया, काशीराज ने चिकित्सा कौमुदी बनाई, अश्विनी कुमारों ने चिकित्सा सार तंत्र बनाया, नकुल ने वैद्य सर्वस्व नाम का ग्रंथ लिखा, सहदेव ने व्याधि सिंधु विमर्दन लिखा, यमराज ने ज्ञानार्णव, च्यवन ऋषि ने जीवन दान, जनक ने वैद्य संदेह भंजन और बुध ने सर्वसार, जाबाल ने तंत्रसार, जाजली ने वेदांग सार, पैल ने निदान तंत्र, करथ ने उत्तम सर्वधर तंत्र और अगस्त्य ने द्वैध निर्णय तंत्र। ऐसे सोलह शिष्यों ने सोलह चिकित्सा शास्त्रों की रचना की।
अब इतना सारा विस्तार करके जब बता दिया लोगों को, लेकिन लोगों के पास पढ़ने के लिए फुर्सत नहीं है। रोज सवेरे आधा घंटे हम अखबार पढ़ सकते हैं, लेकिन चिकित्सा का ग्रंथ मजाल है कि हम उठा लें, पढ़ लें। देखा भी नहीं, नाम भी आज हमने सुना दिया तो सुन लिया, नहीं तो नाम भी कहाँ सुने हैं। इसका मतलब है कि हम अपने स्वास्थ्य के प्रति पूरी तरह से लापरवाह हैं। अगर हमको जीवित रहने की इच्छा होती तो हम पढ़ते, लेकिन हम नहीं पढ़ रहे हैं। और इन ग्रंथों को सब लोग तो पढ़ नहीं रहे हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो वैद्य हैं वो पढ़ते हैं। और वैद्य कैसा होना चाहिए तो बताया कि आयुर्वेद से विज्ञाता, सबसे पहले तो आयुर्वेद का जानकार हो। चिकित्सा सुयथार्थवित, चिकित्सा करने की जो पद्धतियां हैं उनको ठीक ठीक से जानने वाला। धर्मिष्ठश्च दयालुश्च, वो धर्मिष्ठ हो और दयालु हो, तब जाकर के उसको वैद्य कहा जा सकता है। धर्मिष्ठ का मतलब कि जो रोग आपको है वही बताए, आपको डरवा के आप किससे पैसा ना वसूल ले, तब तो धर्मिष्ठ हुआ। अब आजकल धर्मिष्ठ वैद्य मिलना मुश्किल है। पहले ही पंद्रह बीस जांच करवा लिया जिसकी जरूरत नहीं थी, क्योंकि जांच जहां हो रही है वहां से कमीशन मिलेगा। उसके बाद फिर दवाई लिखी, उसी दुकान में मिली है जिसमें कमीशन बंधा है, दूसरी दुकान में मिलेगी नहीं। और इसी तरह के जाने क्या क्या। तो ये धर्मिष्ठ थोड़े हुआ। असली जो वैद्य होगा वो धर्मिष्ठ और दयालु होगा। इस तरह से वैद्यक शास्त्र के बारे में विस्तार से बताया गया। चौंसठ रोगों का वर्णन किया। ज्वर जो है सभी रोगों का जनक है, वो तीन प्रकार का है, वातज, पित्तज और कफज, और एक चौथा भी है जो त्रिदोषज कहा जाता है। ये चौंसठ रोग जो हैं इन्हीं ज्वर से उत्पन्न होते हैं। इन्हीं को मृत्यु कन्या के चौंसठ पुत्र कहा गया है। और जरा उसकी पुत्री है। ये जो चौंसठ और एक पैंसठ, चौंसठ व्याधियां, रोग, और पैंसठवीं बुढ़ा, पैंसठवां बुढ़ापा, बुढ़ापा भी अपने आप में एक रोग है। ये जो पैंसठ हैं, ये पैंसठ उसी के पास जाते हैं जो संयमी नहीं है और जो उपाय को नहीं जानता है। जो उपायों को जानता है और जो संयम से रहता है उसके पास इनकी गति नहीं है। जैसे गरुड़ को देख के सांप भाग जाते हैं, वैसे उपाय वेत्ता को देख करके ये जो मृत्यु कन्या है वो उसके चौंसठ पुत्र और उसकी एक कन्या, ये सब भाग जाते हैं।
इसीलिए नेत्रों को जल से स्वच्छ करना, उन स्वच्छ जल का छींटा मारना, व्यायाम करना, तलवों में तेल लगाना, कानों में तेल की बूंद छोड़ना, मस्तक पर तेल लगाना, ये सब अगर कोई करता रहे तो उसको बुढ़ापा नहीं आता है। बसंत ऋतु में भ्रमण करना, प्रातः स्नान करना, चंदन का लेप लगाना, वायु का सेवन करना, इससे लाभ होता है। वर्षा काल में उष्ण जल से स्नान करना, वर्षा का जल में मत भीगना, समयानुकूल और नियमित परिमित आहार करने वाला जो व्यक्ति होता है उसके पास भी जरा नहीं आती है। शरत काल में धूप सेवन जो नहीं करता है, भ्रमण नहीं करता है, स्नान और नियमित आहार करता है, उसके पास भी ये जरा नहीं आती है। हेमंत ऋतु में प्रातः काल सरोवर में स्नान करे, आग तापे और थोड़ा थोड़ा कुनकुना पानी पिए, गरम गरम भोजन करे, तो उसको भी जरा नहीं आती है। शिशिर ऋतु में गरम कपड़ा पहने, आग तापे, गरम भोजन करे, गरम जल से नहाए, तो उसको भी बुढ़ापा नहीं आता है। इसी तरह से जो व्यक्ति नया नया अन्न, दूध का भोजन, घी का सेवन करता है, और जो व्यक्ति भूख लगने पर ही भोजन करता है, प्यास लगने पर ही पानी पीता है और तांबुल का सेवन करता है, उसको रोग नहीं होते हैं। दही, मक्खन, घी, गुड़, इनका नित्य सेवन करने वाला जो संयमी व्यक्ति है उसको भी बुढ़ापा नहीं आता है। जो व्यक्ति पाँच दिन से पुराना, चार दिन पुराना, तीन दिन पुराना दही खाता है, उसके पास बड़ी खुशी मन से चौंसठ पुत्रों को लेके जरा पहुंच जाती है। रात में दही खाने वाले की कुलटा और रजस्वला नारी से समागम करने वालों के पास बड़ी प्रसन्नता से ये जाती है। ये रोग आप चाहेंगे तो आएंगे आपके पास, आप सतर्क रहेंगे तो नहीं आएंगे। मूल कथन इतना ही है। और ये भी जान लीजिए, ये रोग आते कैसे हैं? ये आपके पाप कर्मों का परिणाम है। पापा नाम व्याधि सार्धम मित्रता संततम ध्रुवम पापम व्याधि जरा बीजम विघ्न बीजम च निश्चितम। पापेन जायते व्याधि पापेन जायते जरा पापेन जायते दैन्यम दुखम शोको भयम कलि।
इसलिए पाप जो है यही सबसे बड़ा शत्रु है, यही हमको परेशान करने का, हमारे लिए दुख का कारण है। इसलिए इसी से बचे रहना चाहिए, पापाचरण नहीं करना चाहिए। पापाचरण करेंगे तो उसी पाप के परिणाम स्वरूप रोग आकर के, दोष आकर के आपको घेर लेंगे। फिर आप दिन, आप में दीनता आ जाएगी, आपको दुख हो जाएगा, आपको शोक उपस्थित होंगे और आपका मन भी भय से सदा व्याप्त रहेगा। जो व्यक्ति स्वधर्माचार युक्त रहता है, धर्म नियमों का पालन अपने जीवन में करता है, उसको फायदा क्या है? वो पुण्य होता है, वैकुंठ में जाता है, ये तो अलग बात है, ये अलग फल है। लेकिन प्रत्यक्ष फल क्या है? का जो धर्म के अनुसार अपना जीवन जिएगा उसके शरीर में कोई रोग नहीं होंगे। तो एक जो धार्मिक व्यक्ति है वो मिलिट्री वाले से ज़्यादा फिट होना चाहिए, तब तो समझो कि ये असली धार्मिक है, और नहीं तो फिर वो नकली धार्मिक है। अगर उसके शरीर में स्फूर्ति नहीं है, अगर उसके चेहरे पर कांति नहीं है, अगर उसके मनोबल, उसका मनोबल गिरा हुआ दिखाई देता है, तो फिर काहे का वो धार्मिक है? जो धार्मिक व्यक्ति होगा वो तन से और मन से पूर्ण स्वस्थ होना चाहिए, उसके जैसा दूसरा दिखना नहीं चाहिए। तो धर्म पालन का प्रत्यक्ष फल है हमारा स्वास्थ्य, कि हमारा तन और मन स्वस्थ रहता है, हमको ना आधि होती है और ना तो व्याधि होती है। इसीलिए हमको धर्माचरण करना चाहिए ताकि हम कम से कम स्वस्थ रहें, जीवन का आनंद ले सकें। अरे भोग भोगना है ना, आपको त्यागी नहीं बनना कोई बात नहीं, भोगी तो बनना है ना। भोगी बनने के लिए भी स्वस्थ शरीर की आवश्यकता है। बीमार शरीर से कौन सा भोग भोगोगे? पेट खराब रहेगा तो कैसे खीर पूड़ी खाओगे? नहीं खा सकोगे ना। तो इसलिए भोग भोगने के लिए भी आपको स्वस्थ शरीर की आवश्यकता है, और वो स्वस्थ शरीर धर्म के नियमों पर चलने वाले का होता है। इसलिए भी धर्म का आचरण व्यक्ति को करना चाहिए। तो इससे बीच में मृत्यु नहीं होती है, पूर्ण आयु भोग करके व्यक्ति जाता है। 120 साल, 100 साल से 120 साल का समय पूर्णायु कहलाता है। 100 से कम आयु में जो मर जाए तो समझो कि कुछ गड़बड़ी रही है। जो सच्चा धार्मिक होगा वो 100 साल के बाद ही किसी समय जब वो चाहेगा जाएगा। सर्वम बोध्यम समये काले सर्वम ज्ञस्विष्यति।
ये जो विधाता के द्वारा दी गई आयु है वो हम बता रहे हैं। उस समय मृत्यु होगी अगर धर्माचरण के अनुसार जीवन होगा तो, अन्यथा किसी भी समय कोई आ जा सकता है, कोई ऐसी बात नहीं। तो हमारा जो धर्म है ये हमको स्वस्थ रखने के लिए प्रेरित करता है। इसीलिए कहता है सवेरे उठो, इसीलिए कहता है नहाए धोए रहो, साफ सुथरा रहो, इसीलिए कहता है साफ शुद्ध धोए हुए कपड़े पहनो, समय से खा लो, समय से सो जाओ। ये सब किस लिए कहता है? धर्म का कोई फायदा है क्या? इसमें विष्णु जी का फायदा है कि ब्रह्मा जी का फायदा है कि यमराज का फायदा है? किसी का फायदा नहीं है। अगर ये सब नियम आप मानोगे तो आपका शरीर स्वस्थ होगा, आपका लाभ है। तो धर्म जो है आपके लाभ के लिए आपको प्रेरित करता है। इसीलिए हमारे यहाँ धर्म में आयुर्वेद मिला हुआ है, उसको भी एक वेद की संज्ञा दी गई। बहुत सारी बातें हैं जो हमारे यहाँ आम बोलचाल में लोग बोलते रहते हैं। कोई कहता है अजीर्णम भोजनम विषम, अजीर्ण जो भोजन है, जो नहीं पचा भोजन, वो विष के तुल्य है। सामान्य बोलचाल में कहते हैं, ये शास्त्र का वाक्य है। इसलिए उतना ही भोजन करना चाहिए जो पच जाए, और अगर किसी कारण से न पच रहा हो तो पचाने का क्या नियम है? कहा अजीर्णे भेषजम वारी, अजीर्ण जब हो गया हो तो उसकी दवाई है पानी, पानी पिए तो पच जाता है। तो बहुधा हम लोग पानी कम पीते हैं, जिसके कारण भोजन ठीक से पचता नहीं है, और इसीलिए कब्जियत भी हो जाती है, और इसीलिए शरीर में दूसरे रोग भी पनप जाते हैं। इसी तरह से हमारे शास्त्र बताते हैं नित्यम सर्वा रसाः भक्ष्याः, रोज सब लोगों को सभी रस खाने चाहिए प्रतिदिन। इसीलिए हमारे यहाँ षड्रस व्यंजन, छह रस होते हैं, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, कषाय और तिक्त। मधुर माने मीठा, लवण माने अम्ल माने खट्टा, लवण माने नमकीन, कटु माने कड़वा, कषाय माने कसैला और तिक्त माने तीखा तीखा। ये छह रस हैं। प्रतिदिन छहों रसों का स्वाद प्रत्येक व्यक्ति को लेना चाहिए। जो व्यक्ति छहों रसों का स्वाद प्रतिदिन लेता है उसके शरीर की कांति अलग तरह की होती है। अब आजकल हम लोग दो पे जोर दिए हुए हैं, कुछ लोग मीठा ही मीठा और कुछ लोग नमकीन ही नमकीन, बाकी रस हम भूल ही गए हैं। लेकिन बाकी रस भी नहीं भूलना चाहिए। नित्यम सर्वे सर्व सर्वारसाः भक्ष्याः, प्रतिदिन सभी रसों का भक्षण करना चाहिए। इसी तरह कहा गया है अति सर्वत्र वर्जयेत, अति नहीं करना चाहिए। अति का भोजन भी ठीक नहीं है, खाते जाओ खाते जाओ, इतना नहीं, अति नहीं खाना चाहिए। खाने की भी एक सीमा है। ये बताया गया है कि भोजन कितना करना चाहिए, तो बताया कि जो पेट है उसमें जितनी जगह है उसका चार भाग करना चाहिए। जठरम पूरये दर्धम अन्नैः, आधा पेट जो है माने एक भाग वो अन्न से भर देना चाहिए। अर्ध भागम जलेन च, आधा भाग पानी से भर देना चाहिए। वायो संचरणार्थाय चतुर्थम अवशेषयेत, माने पेट का चार, पहले आधा भाग करे, आधा अन्न से भर दे, फिर आधे का भी दो टुकड़ा करे, एक में पानी और बाकी आधा खाली रख दे ताकि वायु का संचरण हो सके। जब वायु का संचरण ही नहीं हो पाएगा तब उसका पचना कठिन है, क्योंकि उसको ऊपर आने के लिए नीचे जाने के लिए वायु ही है वहाँ जो उसको दबाएगा या उठाएगा। तो वायु का संचरण जब नहीं हो सकेगा, आप इतना खा लेंगे तो वो अपच हो जाएगा और अजीर्ण भोजन तो विष के समान होता है। इसी तरह से हमारे यहाँ प्रसिद्ध कहावत है, भुक्त्वा शतपदम गच्छेत यदि शय्या न विद्यते। भोजन करने के बाद सौ कदम चलना चाहिए। अगर शय्या ना हो, माने लेटने का की व्यवस्था ना हो, तो सौ कदम चले। और कोई कोई कहते हैं कि भुक्त्वा शतपदम गच्छेत यदि छेद चिर जीवनम, अगर लंबे समय तक जीवित रहना चाहता है तो भोजन करने के बाद चहलकदमी सौ कदम की कर लेनी चाहिए, उससे स्वास्थ्य ठीक रखता है। इसी तरह से बताया सर्वधर्मेषु मध्यमम, सब काम में व्यक्ति को मध्य मार्ग अपनाना चाहिए, ना बहुत कम ना बहुत ज़्यादा। तो खाना जो है वो कितना होना चाहिए, का ना बहुत कम हो और ना बहुत ज़्यादा हो। नहाना कितना होना चाहिए कि ना बहुत कम हो ना बहुत ज़्यादा हो। ऐसा ही नहीं कि दिन भर नहाते ही रहो, और ऐसा भी ना कि नहाओ ही मत। अतिवादी नहीं होना चाहिए व्यवहार में, मध्य मार्ग अपनाना चाहिए। इस तरह से बहुत सारे ये बताया है क्षुत साधुताम जनयति, माने भूख जो है वो स्वाद को उत्पन्न करती है। कोई व्यंजन कितना स्वादिष्ट है ये उसमें स्वाद नहीं भरा है, आपकी भूख कितनी है। अगर आप भूखे हैं तो जो आया है वही स्वादिष्ट लगेगा, और अगर आपका पेट भरा है तो स्वादिष्ट से स्वादिष्ट वस्तु आपके, आपको स्वाद नहीं दे सकेगी।
ये कहा गया है कि नास्ति मेघ समम तोयम, जो बरसता हुआ पानी है उससे बढ़िया पानी पीने के लिए दूसरा कोई नहीं है। नदी का पानी, कुएं का पानी, बोरिंग से निकाला हुआ बहुत नीचे का पानी, सब पानी तो हैं, झरने का पानी सबसे अच्छा कह रहे हैं, लेकिन जो आकाश से वर्षा का जल है अगर उसका संग्रह कर लिया जाए तो पीने के लिए उससे अच्छा दूसरा पानी नहीं होता है।